है
जी।
उस ग्रास रूट के कार्यकर्ता को जो हमारे बड़े नेता हैं
जी।
उनको तवज्जो देनी पड़ेगी।
जी।
आज अति आवश्यक है कि जो हमारा ग्रास रूट का कार्यकर्ता है
उसकी उपेक्षा हो रही है।
उपेक्षा नहीं हो रही मतलब उनकी जो जो तवज्जो उनको मिलनी चाहिए उसमें कमी है।
जी। जी। आप भी महसूस करते हैं कि आपको जो तवज्जो मिलनी चाहिए वो आपको नहीं मिल पा रही है?
नहीं, हमें तो पूरी मिली क्योंकि हमारे यहाँ आदरणीय धारीवाल साहब पूरे संगठन को लेकर साथ चल रहे हैं। पर आम जो आम जो हमारे पास सामने कई दफा मतलब जो पीसीसी में मीटिंग वगैरह होती है और वहाँ बातचीत होती है तो उससे मतलब कार्यकर्ता को थोड़ा सा यूं लगता है कि भाई हमारे को जो मंत्री।
आप जी। जी। धन्यवाद, धन्यवाद गोविंद जी। तो कुल मिलाकर एक और राय आ गई, एक और राय ये आ गई कि ग्रास रूट वर्कर को तवज्जो मिले तभी तो वो पार्टी को आगे बढ़ाएगा, जनाधार वैसे ही बढ़ेगा। जब घास तभी फैलेगी, जनाधार तभी बढ़ेगा जब उस लेवल का वर्कर मजबूत होगा।
बिल्कुल, तो यहाँ जमीन से जुड़े कार्यकर्ताओं को तवज्जो देने की जो बात है उस पर सभी सहमत दिख रहे हैं। चिंतन शिविर में जिन चिंताओं पर चर्चा हुई उसी पर हम आज बात कर रहे हैं। फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आज का मुद्दा में आपका स्वागत है। आज हम मुद्दे में बात कर रहे हैं कांग्रेस के चिंतन शिविर की, कांग्रेस की उन चिंताओं की जो चिंतन शिविर के प्रमुख विषयों से भी ज्यादा उस पर नेता जो हैं, वरिष्ठ नेता, वो अपनी चिंता जाहिर करते जुड़े। और इस पर चर्चा में हमारे साथ आगे जुड़े हैं जोधपुर के जिलाध्यक्ष सईद अंसारी जी। सईद अंसारी जी, स्वागत है आपका। सईद अंसारी जी, आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? सईद अंसारी जी, क्या आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है? लगता है हमारा संपर्क यहाँ पर टूट गया। आपको बता दें कि चिंतन शिविर के दौरान चाहे राहुल गांधी की बात करें, प्रधानमंत्री की बात करें या खासकर सोनिया गांधी, उन्होंने कांग्रेस के जनाधार को लेकर चिंता जाहिर की, उन्होंने संगठन की मजबूती को लेकर चिंता जाहिर की और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि किस तरह से जो तवज्जो दी जाए वो उन कार्यकर्ताओं को दी जाए जो जमीन से जुड़े हुए हैं। कांग्रेस के संगठन को लेकर राहुल गांधी की भी चिंता सामने आई। राहुल ने माना कि संगठन को मजबूत करने की जरूरत है। पार्टी को पूरे देश में 40 नेता तैयार करने होंगे और राज्यों में भी कम से कम 10-10 ऐसे नेता तैयार करने होंगे जो मुख्यमंत्री पद के योग्य हों और ब्लॉक स्तर पर भी इसी तरह से काम करना होगा। राहुल ने कहा कि लीडरशिप डेवलप करने की भी जरूरत है। वहीं उन्होंने माना कि कहीं ना कहीं संगठन में कमी है और टिकट बंटवारे को लेकर भी कई बार संगठन को पूछा नहीं जाता है, बल्कि ऊपर से ही डिसीजन ले लिए जाते हैं।
दूसरे दल के लोग आ जाते हैं, चुनाव के पहले आ जाते हैं, आ जाते हैं, नहीं सुनो सुनो, आ जाते हैं, चुनाव हार जाते हैं और फिर चले जाते हैं। सबसे पहले कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता की इज्जत होनी चाहिए और सिर्फ और सिर्फ कार्यकर्ता की इज्जत नहीं, और सिर्फ कार्यकर्ता की इज्जत नहीं, नेताओं की इज्जत। हमें 40-50 नेता तैयार करने हैं जो देश को चला सके, सिर्फ प्रदेश को नहीं, देश को चला सके। प्रदेश में हमारे पास 5, 6, 7, 10 ऐसे नेता हों जो चीफ मिनिस्टर बन सके और हर, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में यह बात हो, हर ब्लॉक में यह बात हो और सिस्टम बनाया जा सकता है और इस सिस्टम को आप लोग बनाओगे और आप लोग चलाओगे। उनसे पूछा नहीं जाता। है यहां डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, टिकट के समय उनसे नहीं पूछा जाता, संगठन से नहीं पूछा जाता, ऊपर से डिसीजन लिया जाता है भैया।
राहुल गांधी और सोनिया गांधी ही नहीं बल्कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का भी ये मानना है कि कांग्रेस को जनता तक अपनी आवाज पहुंचानी होगी और जो खामियां रह गई हैं उन खामियों को स्वीकारना होगा। भविष्य की कार्य योजनाओं के जरिए करोड़ों नौजवानों को विश्वास दिलाना होगा कि उनकी आशाओं को कांग्रेस बखूबी समझती है। साथ ही उन्होंने महंगाई पर भी चिंता जताई।
होगा। हमें अपने काम के रिकॉर्ड की सही जानकारी जनता को देनी होगी और इसमें जो कमियां रही हैं उन्हें भी ईमानदारी से स्वीकार करना होगा।
हम्म। क्या लगता है इस चिंतन के बाद जो चिंता व्यक्त की गई है कांग्रेस की क्या देखा है?
साथ ही हमें लोगों को ये भी बताना होगा कि देश के भविष्य के लिए हमारा क्या सपना है।
तो कई तरह की यहाँ चिंताएँ ज़ाहिर की गई, लेकिन खास चिंता जो रही वो संगठन को मजबूती देने के लिए ही। प्रताप जी, क्या लगता है कुल मिला जुलाकर सभी यहाँ पर मान रहे हैं कि मजबूती देने की ज़रूरत है संगठन को, अगर जो नेताओं की चिंता सामने आई है उस पर क्या आगे की दिशा आपको दिखाई देती है?
सुनीता, लगता है कि पहली बार कांग्रेस के जो आम कार्यकर्ता की जो बात है वो नेताओं के मुँह से सामने आई है, क्योंकि कांग्रेस कोई आज इस हालात में पहुँची है, जनाधार आज घटने लगा है। कांग्रेस के जो ब्लॉक कार्यकर्ता या डीसीसी लेवल के कार्यकर्ता से पूछा ही नहीं जाता है कि आपका नेता नेतृत्व तो कौन करेगा, आपके यहाँ चुनाव आके कौन लड़ेगा। ये सारी की सारी जो व्यवस्थाएँ हैं उस समय ही यानी कि 1970-75 के आसपास ही बदलने लगी थी। कांग्रेस में ठेकेदारी सिस्टम शुरू होने लगा था, कांग्रेस में कॉन्ट्रैक्ट पे नेता आने लगे थे, कांग्रेस में नेताओं को जगह जगह का ठेका दिया जाने लगा था। जातिवाद और समीकरण और दूसरी बातें जब हावी होने लगी थी, जो एक आज़ादी की लड़ाई की पार्टी, जो एक आम आदमी की पार्टी, जो पूरे देश की पार्टी थी, वो धीरे धीरे कुछ चंद लोगों में सिमटने लगी थी। तब से ये समस्याएँ घटती जा रही थी। लेकिन कांग्रेस में इतनी ताकत थी कि इतने साल तो वो झेल गई थी अपने पुराने कामों के कारण। लेकिन अब ऐसी स्थिति आ गई कि वो पुराना जो जमा था वो सब कुछ खर्च हो चुका है। आज निश्चित तौर पे जब सोनिया गांधी और राहुल गांधी के मुँह से यह जब बात आती है कि जनाधार घट रहा है, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की पूछ नहीं हो रही, नेता आते हैं और चले जाते हैं, तो निश्चित तौर पे समझना पड़ेगा कि कांग्रेस की चिंता बहुत गंभीर है। कांग्रेस को अब सुधरना होगा, कांग्रेस को बदलना होगा, कांग्रेस के कार्यकर्ता को ही अब पार्टी को संभालना होगा। निश्चित तौर पे नहीं तो पार्टी जिस दिशा में जा रही है वो बड़ी खतरनाक मोड़ पर है और कांग्रेस की चिंता निश्चित तौर पे यही है। और राहुल गांधी ने एक आशा जगाई है कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में, और ये जो उनकी चिंता है कैसे जमीन पर उतरती है, बस अब इसका इंतजार है कांग्रेस के कार्यकर्ता को।
बिल्कुल, तो जयपुर में हुआ चिंतन शिविर कई तरह से बहुत महत्वपूर्ण रहा कांग्रेस के लिए भी, क्योंकि यहाँ तमाम वो विषय, चाहे संगठनात्मक मजबूती हो, आर्थिक मजबूती हो, राजनीतिक मसला हो, महिला सशक्तिकरण हो, तमाम मुद्दों पर तो यहाँ चिंता जाहिर की ही गई। कांग्रेस को खासकर आने वाले चुनावों को देखते हुए एक मजबूती देने की बात कही गई, युवाओं को जोड़ने की बात कही गई और जमीन से जुड़े कार्यकर्ताओं को, लोगों को तवज्जो देने की बात कही गई। यानी कि कहीं ना कहीं अब कांग्रेस अपनी दिशा और दशा बदलने के लिए पूरी तरह से पार्टी की मजबूती पर ध्यान देना चाहती है। आज का मुद्दा में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए HBC NEWS. नमस्कार।